Scratch के एक नए एक्सटेंशन को यूज़ करके हम Scratch में मशीन लर्निंग, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बुनियाद है, उसके बारे में सीख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक सिंपल सा एक एग्जाम्पल बनाया है, जिसको जब मैं अगर शुरू करता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास एक, ये एक फ़ैन है और ये एक हीटर है। और अगर मैं कहता हूँ हॉट, तो जो मेरा पंखा है ये चलना शुरू हो जाता है, और अगर मैं कहता हूँ कोल्ड तो जो मेरा हीटर है वो ऑन हो जाता है। पर यहाँ पर हमने ये नहीं किया है कि केवल ये हॉट और कोल्ड दो वर्ड्स बनाए हैं जिनके हिसाब से ये दोनों चीज़ें चलती हैं। इसके पीछे एक AI-based, एक मशीन लर्निंग का एक मॉडल चल रहा है। तो जैसे अगर मैं कहता हूँ कि I am sweating, मुझे पसीना आ रहा है, तो मशीन अपने आप समझ जाती है कि हम कह रहे हैं कि आज गर्मी है, पंखा चला दो। या अगर मैं कहता हूँ कि इट इज़ फ्रीजिंग, तो मशीन अपने आप समझ जाती है और हीटर ऑन हो जाता है। इसी तरीके से हम एक दो चीज़ें और ट्राई कर सकते हैं, कोई भी एक्सप्रेशन। तो अगर हम कहते हैं, मान लिया जाए कि इट फील्स लाइक आर्कटिक, तो मशीन जो है वो समझ रही है कि आर्कटिक जो है वो ठंडे से रिलेटेड है, इसलिए हीटर ऑन कर दो। तो यहाँ पर जो समझने वाली बात है कि हमने स्पेसिफिक वर्ड्स नहीं पे ट्रेन नहीं किया है मॉडल को, हमने एक पीछे एक मशीन लर्निंग का मॉडल बनाया है जिसके लिए हमने ये वेबसाइट यूज़ करी है machine learning for kids dot co dot U K. आप यहाँ पर एक फ्री अकाउंट बना सकते हैं जो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, या बिना अकाउंट बनाए आप एक मॉडल गेस्ट लॉगिन पे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने कैसे इस मॉडल को बनाया कि हमने एक नया मॉडल बनाया, अ, मशीन लर्निंग का, जिसका नाम रखा हमने टेस्ट, और वहाँ पे हमने पहले मॉडल को ट्रेन किया। ट्रेन कैसे किया कि हम एक जो ये मॉडल बना रहे थे, हम कह रहे थे कि हम चाहते हैं कि मशीन दो चीज़ें समझे, कोल्ड से रिलेटेड और हॉट से रिलेटेड। और फिर हमने इस मशीन लर्निंग के सिस्टम में कोल्ड और हॉट से रिलेटेड कुछ वर्ड्स जो थे, एग्जाम्पल वर्ड्स इस सिस्टम में डाल दिए। जैसे कोल्ड के लिए हमने कहा it is so cold, I am freezing, turn on the heater, cold wave Antarctica, freezing, chilly, snow, इस तरीके से। और हॉट से संबंधित भी हमने वर्ड्स डाल दिए, turn on the air conditioning, heat, heat wave, hot, turn on the fan, summer it's boiling, इस तरीके से। और उसके बाद हमने ये जो machine learning for kids website है, ये, अ, आई बी एम वॉटसन नाम की एक ए आई बेस्ड सर्विस है, उसको यूज़ कर रही है। तो जब हमने ये क्लासीफाई कर दिए दो, तो हमने उसके बाद यहाँ मैं ऑलरेडी ये मॉडल बना चुका हूँ, हमने यहाँ पर इसको कहा कि इस मॉडल में इसको ट्रेन किया जब इसने, इस सिस्टम ने IBM Watson को यूज़ किया, और उसके बाद इसने बोला कि ये अब AI-based एक सिस्टम तैयार हो गया है। और अब मैं यहाँ पे जो भी बोलता हूँ मैं टेस्ट करके देख सकता हूँ कि अगर मैंने कोई वर्ड बोला जैसे कि टेम्परेचर इज़ वेरी हाई, तो अब ये वॉटसन की सर्विस को यूज़ करते हुए ये सिस्टम कह रहा है कि ये expression temperature is very high most likely hot जो हमारी कैटेगरी थी उससे रिलेटेड है। और इंटरेस्टिंग ये है कि जो machine learning based AI systems होते हैं वो ये बताते हैं कि वो कितने कॉन्फिडेंस से कह रहे हैं कि उनका जो रिजल्ट है वो एक्यूरेट है। तो यहाँ पर वो कह, मशीन सिस्टम कह रहा है कि विद 17% कॉन्फिडेंस वो कह रहा है कि temperature is very high expression जो हमने स्पेसिफिकली वहाँ पे डिफाइन नहीं किया था अपने मॉडल में, वो हीट से रिलेटेड है। और अगर हम यहाँ पे कोई वर्ड जब बोलते हैं, जैसे मान लिया जाए हीट, जो कि हमने वहाँ दिया था, तो सिस्टम कह रहा है 100% कॉन्फिडेंस के साथ कि हीट वर्ड जो है ये हमारी हॉट कैटेगरी को बिलोंग करेगा। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग को मैंने अपने एक और वीडियो में समझाया था, पर संक्षिप्त में मैं यहाँ बता देता हूँ कि ट्रेडिशनल कंप्यूटिंग में हमारा जो मॉडल था, हम कंप्यूटर को डेटा देते थे और उसके साथ एक एल्गोरिदम देते थे। एल्गोरिदम मतलब एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, और कंप्यूटर जो था फिर वो इस एल्गोरिदम के बेसिस पे उस डेटा का एनालिसिस कर देता था, विश्लेषण कर देता था और रिजल्ट देता था। इसके बनस्पत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी हम डेटा देते हैं, इनफैक्ट हम बहुत लार्ज डेटा सेट्स देते हैं, कंप्यूटर को फीड करते हैं जिनको बिग डेटा कहते हैं, और उसके बाद हम एल्गोरिदम नहीं देते हैं, हम कुछ सैंपल रिजल्ट्स देते हैं और वो सैंपल रिजल्ट्स के हिसाब से फिर कंप्यूटर एल्गोरिदम खुद जनरेट करता है, और इसी को जो है हम मशीन लर्निंग कहते हैं। तो जैसे एग्जाम्पल देने के लिए, जैसे हमने यहाँ पर हॉट और कोल्ड बनाया था, तो हम ऐसा भी कर सकते थे कि बिग डेटा जो हम मशीन में डालते वो मान लिया जाए millions of X-rays of the lung होते, और उसके बाद हम कुछ सैंपल इनपुट कंप्यूटर को देते कि मान लिया जाए हम, हम अगर एक कैंसर डिटेक्शन एल्गोरिदम बना रहे थे, AI मशीन बना रहे थे, तो हम कहते हैं कि अच्छा इन डेटा सेट्स में ये जो पर्टिकुलर हैं सैंपल रिजल्ट्स ये डिपिक्ट करते हैं कैंसर। तो फिर मशीन एल्गोरिदम जो है कैंसर डिटेक्शन एल्गोरिदम अपने आप बना लेती। जैसे हम वहाँ दिखा रहा था मैं आपको कि कॉन्फिडेंस लेवल बताता है मशीन, तो मान लिया जाए कि अगर उसमें से किसी चीज़ में एरर आता तो हम उस एरर को करेक्ट करके वो डेटा वापस, एरर करेक्शन जो था वो मशीन में वापस डालते, तो जो ये हमारा machine learning based AI system है ये अपना कैंसर डिटेक्शन एल्गोरिदम जो है उसको ऑटोमेटिकली इंप्रूव कर लेता। ये जो प्रोसेस है कि लो कॉन्फिडेंस वाले रिजल्ट्स को हम फिर से ठीक कर रहे हैं और मशीन को वो, अ, इनपुट दोबारा दे रहे हैं ताकि उसका मॉडल जो है वो बेटर हो जाए, इसको हम रिकर्सिव लर्निंग कहते हैं।
तो ये जो machine learning for kids dot U dot co dot U K जो वेबसाइट है, यहाँ पर अगर आप वर्कशीट्स में जाएंगे तो यहाँ पे Scratch-based AI games या मशीन लर्निंग के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो अगर आपको इस चीज़ को, आप AI के बारे में थोड़ा सा सीखना चाहते हैं, मशीन लर्निंग के बारे में सीखना चाहते हैं, तो आप इनमें से किसी को भी डाउनलोड करके ट्राई कर सकते हैं।